हेलो दोस्तों, Meer Home Kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चटपटा गर्मा गर्म मज़ेदार सा नाश्ता। तो सर्दियों में गर्मा गर्म चाय के साथ अगर कुछ चटपटा खाने के लिए मिल जाए तो बात ही कुछ और है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गर्मा गर्म सा मज़ेदार सा ये स्नैक्स, तो आपको बहुत पसंद आएगा। तो वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ दो कप मैदा ली है। आप इस नाश्ते को गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं या फिर आप आधा गेहूं का आटा और आधा मैदा भी ले सकते हैं। तो यहाँ मैं दो कप मैदा ले रही हूँ, तो मैं इसे मैदा से बना रही हूँ। आधा चम्मच अजवाइन लेंगे, हाथ से क्रश करके डालेंगे। तो हम इसमें तीन से चार चम्मच रिफाइंड डालेंगे और आधा चम्मच नमक डाल देते हैं। इन सब चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और यहाँ हम मिक्स करने के बाद एक बार इसे मुट्ठी में होल्ड करके देख लेते हैं। तो अगर ये आटा होल्ड हो रहा है तो हमारा मोइन ठीक है, और अगर आपको मतलब ये होल्ड नहीं हो रहा है, बिखरा बिखरा सा हो रहा है, तो आप इसमें मोइन थोड़ा बहुत और डाल दीजिए और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक डो लगा लीजिए। तो चलिए यहाँ हमारा आटा लगकर तैयार हो चुका है। तो आटे को हम साइड पे रख देते हैं। तो यहाँ हमने आटे को बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखा और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं। तो यहाँ मैंने स्टफिंग बनाने के लिए आलू लिए हैं। आलू को मैश कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने आलू को ठंडा कर लिया है पहले। तो यहाँ मैंने आलू को ठंडा कर लिया था, इसके बाद ही मैं इसे मैश कर रही हूँ। आप इसे गरम-गरम भी मैश कर सकते हैं। तो यहाँ हमारे आलू भी अच्छे से मैश हो। तो चलिए इसमें बाकी की चीज़ें ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा मटर लिया है, ऑप्शनल है, लेकिन अभी तो सर्दी है, सर्दियों में सभी के घर में मटर होता है, तो इसीलिए मैंने भी ले लिया है, अच्छा लगता है। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा मटर को उबाल लिया था, सीटी वगैरह नहीं लगाई है, सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए मैंने इसे उबाल लिया था, क्योंकि ना तो ये बहुत ज़्यादा कच्चा है और ना ही बहुत ज़्यादा ये पका हुआ है। तो मटर डालने के बाद हम इसमें चार से पाँच हरी मिर्ची डाल देते हैं। एक बड़े साइज़ का प्याज लिया है जिसे बारीक कट कर लिया है, उसे डालने के बाद काफ़ी सारा हरा धनिया डाल देते हैं, ज़ीरा पाउडर, नमक डालेंगे। और मैंने यहाँ टमाटो केचप लिया है, इसी में मैंने यहाँ साथ में डाल दिया है चिली फ्लेक्स, और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद हम इसे आलू में डाल देते हैं। तो यहाँ हमारी जो चटनी है वो टमाटो केचप से बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनकर तैयार होती है। आप इसे बिना चटनी के भी खा सकते हैं नाश्ते को। तो चलिए अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से एक बार मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ हमें बहुत ज़्यादा मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ मैं इसे फोक से मिक्स कर रही हूँ, तो इससे नहीं हो पा रहा है। तो चलिए हम इसे हाथ से मिक्स कर लेते हैं, हाथ से ही ज़्यादा अच्छा होगा।
तो यहाँ हमने जो है स्टफिंग बनाकर तैयार कर ली है। नमक मिर्च आप एक बार चेक कर लीजिए। तो इधर हम अपना आटा देख लेते हैं और आटे में से हम दो लोइयाँ बना लेते हैं। इसे हम एक रोटी बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए हमने इसे बड़ा सा बेल लिया है। इसे हमने ना तो बहुत ज़्यादा पतला और ना बहुत ज़्यादा मोटा रखा है। तो यहाँ हमें इसकी मोटाई रोटी से थोड़ी सी मोटी रखनी है और आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से इसे फोल्ड कर रही हूँ। इसी तरीके से हम चारों कोनों को दबा देते हैं और इसे पलट लेते हैं। इसके बाद हम यहाँ स्टफिंग रख देते हैं। तो यहाँ आप स्टफिंग तो रखिए, लेकिन बहुत ज़्यादा मत रखिए, कम भी मत रखिएगा, सही रखिए ताकि आप इसे कवर कर सके। तो इधर से आप कोना उठाइए और इस तरीके से आप चिपका दीजिए। यहाँ आप या तो आप पानी वगैरह लगा लीजिए। तो चलिए इसके अब हम कोने उठाएंगे और इसकी इसी तरीके से पत्तियाँ बना देंगे। तो ये नाश्ता खाने में तो टेस्टी है ही, ये नाश्ता देखने में भी बहुत सुंदर लगता है। तो इसी तरीके से हम जो है एक समोसा बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ आप इसे क्या नाम देना चाहते हैं, समोसा या फिर आप फ्लावर वाला समोसा या फिर आप पिन समोसा, कुछ भी बता सकते हैं। तो हम यहाँ दूसरा भी बनाकर दिखा देते हैं। तो यहाँ आप इस तरीके से फोल्ड कर लीजिए थोड़ा थोड़ा सा और पलट दीजिए। और पलटने के बाद हम यहाँ स्टफिंग रख देते हैं। कोना उठाते हैं इधर से इधर का और इसे हम चिपका देते हैं। तो यहाँ अगर आपको पानी की ज़रूरत पड़े तो आप इसे पानी से चिपका दीजिए। तो इसी तरीके से चिपकाने के बाद हम इसके कोने उठाएंगे और इनकी हम पत्तियां बनाकर तैयार करेंगे। तो ये नाश्ता देखने में इतना ज़्यादा सुंदर लग रहा है, यकीन मानिए मन ही नहीं करता कि हम इसे खा लें, ऐसा मन करता है बस देखते ही रहें। तो यहाँ हम इसी तरीके से अपने पूरे नाश्ते को तैयार कर लेते हैं। तो नाश्ता हमारा बनकर तैयार है और आप खुद देख सकते हैं कितनी ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं देखने में। तो इसमें मैं लगा देती हूँ लौंग। तो यहाँ मुझे थोड़ा सा ऐसा ही डाउट रहता है कि कहीं खुल ना जाए, या तो आप पानी से चिपका लीजिए। यहाँ मैंने पानी से नहीं चिपकाया तो मैं यहाँ इसमें बीच में एक लौंग लगा रही हूँ। इससे ये नाश्ता देखने में भी सुंदर लगेगा और ये जॉइंट है खुलेंगे भी नहीं। तो इसी तरीके से आप भी एक एक लौंग लगा लीजिए या फिर आप इसे पानी से चिपका लीजिए। तो यहाँ हमारे सारे समोसे बनकर तैयार हैं। अब स्टफिंग तेल में ना निकले इसके लिए हम यहाँ थोड़ा सा मैदा लेंगे और इसका एक पतला सा घोल बनाएंगे। और हमने जो ये स्टफिंग अंदर भरी थी थोड़ी थोड़ी दिख रही है, इस पे हम इसे डालते जाएंगे और इसी तरीके से हम सारे समोसों पर लगा लेते हैं। इससे क्या होगा, हमारा जो तेल है बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा।
और समोसे भी बिल्कुल नहीं फटेंगे। अगर आपने ये नहीं लगाया तो ये स्टफिंग पकने के बाद बाहर आ जाती है, तो ऐसा ना हो, आप इसे थोड़ा सा लगा लीजिए। तो चलिए हम इसे सारे समोसों पर लगा लेते हैं। तो यहाँ लगकर तैयार है। तो चलिए अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ हमने गैस पर चढ़ा दिया है तेल और तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। एक बार आप इस तेल को गर्म कर लीजिए और उसके बाद आप इसे मीडियम या फिर स्लो कर दीजिए, क्योंकि हमें इन्हें क्रिस्पी बनाना है। यहाँ हम समोसे बना रहे हैं तो हमें इसे काफ़ी ज़्यादा खस्ता बनाना है। इसके लिए हमें गैस का फ्लेम का ध्यान रखना होगा। तो यहाँ आप शुरू में एक बार तेल को तेज़ कर लीजिए और जब तक आप ये समोसे डालते हैं तब तक आप गैस का फ्लेम हाई ही रखिए और डालने के बाद आप इसे स्लो कर दीजिए, तब भी हमारे जो समोसे हैं वो बहुत ज़्यादा खस्ता बनेंगे। तो अब आप इन्हें छेड़िएगा मत, एक या दो मिनट के लिए आप इन्हें इसी तरीके से पड़े रहने दीजिए और एक मिनट के बाद हम इसे थोड़ा सा टच करके अंदर कर देते हैं। तो यहाँ आप देख रहे हैं इनका ना तो कोई डिज़ाइन ख़राब हुआ है और ये देखने में कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। तो चलिए इसी तरीके से हम इन्हें बढ़िया से फ्राई कर लेते हैं क्रिस्पी होने तक। तो यहाँ हमारे समोसे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं देखने में कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। तो चलिए अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और काफ़ी ज़्यादा ये खस्ता हो चुके हैं। तो अब हम इन्हें एक एक करके निकाल लेते हैं। तो यहाँ आपको बस गैस का फ्लेम जो है उसे ध्यान में रखते हुए अपने सारे समोसे बनाकर तैयार करने हैं। एकदम क्रिस्पी और खस्ता बनकर तैयार होते हैं। तो चलिए इन्हें हम निकाल लेते हैं और बाकी के जो समोसे बचे हैं हम उन्हें भी इसी तरीके से फ्राई कर लेते हैं।
तो चलिए हम
दूसरा बैच भी फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ हम एक एक करके समोसे को डाल देते हैं और डालते समय हमें गैस का फ्लेम हाई रखना है और डालने के तुरंत बाद हमें गैस का फ्लेम स्लो कर देना है। इसके बाद हम इन्हें अलट पलट के अच्छे फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ हमें बस गैस का फ्लेम को ध्यान रखते हुए अपने जो समोसे हैं उन्हें फ्राई करना है। अगर आपको खस्ता बनाना है तो आप इसे स्लो ही रखें। तो यहाँ हमारे समोसे फ्राई हो चुके हैं। तो चलिए इन्हें भी हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ हमारे गर्मा गर्म खस्ता समोसे बनकर तैयार हैं। तो कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो घर में अगर छोटी मोटी पार्टी है या फिर गेस्ट आ रहे हैं तो आप इस तरीके से समोसे बनाकर सर्व कर सकते हैं। यकीन मानिए सभी आपकी बहुत तारीफ़ करेंगे। तो समोसे खाने में तो टेस्टी है ही, देखने में उससे भी ज़्यादा सुंदर है। तो एक बार आप भी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत पसंद आएंगे। तो कब बना रहे हैं आप ये समोसे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए ढेर सारा एंजॉय कीजिए और मुझे इजाज़त दीजिए। Bye and take care.